हेलो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो के लिए गंटी को दबाए हेलो फ्रेंट्स आपका एक बार फिर से अपनी यूट्यूब चैनल टॉप इंपो पॉइंट में स्वागते हैं कैसे हो आप दोस्तों आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है कि क्या एलियन सच में होते हैं और है तो कहां है दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करते हूं कि अगर आप हमाँ चैनल पे पहली बार आये तो चैनल को सब्सक्राइब कर गंटी पे क्लिक करें त तो क्या इस पूरी बर्माड में एक खी सोर्मनल है ना इस बर्माड में बहुत सारे ऐसे सुरज भी हो सकते हैं और सोर्मनल भी हो सकते हैं चाहां ऐसी संभावना भी बनती है कि हमारे परत्वी जैसे और भी गरह हो और वापस जीवन हो और इनसान भी हो सकते हैं हो सकता है वो हमसे ज़्यादा टेक्नोलोजी जानते हो या पिर ऐसा भी होता है कि वो बहुत पिछड़े भी हो दोस्तो साइंस ने भी अभी मान लिया है कि दूसरी गरों पर जीवन हो सकता है फिलाल मंगल गरों पर जीवन की खोज जा रही है बहुत हद तक इस पर पानी वगरे खोज लिया गया है जो जीवन होने के संभावना को दसा था है दोस्तों बहुत से लोगों ने एलियन्स को देखा है और उन्होंने यू एपो को देखने के भी बात बताते हैं जिन लोगों को नहीं पता कि U-Apple क्या होता है U-Apple एक तस्त्री या कोई ऐसा अबजेक्ट हो सकता है जिसमें एलियन्स यात्रा कर सके वो एक जगह से दूसरी जगह पर आ जा सके U-Apple एक ऐसा भी हो सकता है जो चप्टा गोल हो, तिर्बुजा कार हो तिर्खौन में ती चप्टा या गोल भी हो सकता है जो आस्वान में उड़ता है दोस्तों बहुत से वीडियो और फोटो सामने आते हैं जिसमें एलियन्स यू एपो देखने को मिलते हैं मैं इस बात का बिल्कुल दावन नहीं करता तक की जो भी यू प्रह साइटिंग होती है यू एपो देखे जाते हैं, वो सच होते हैं इन में बहुत से वीएप दोस्तों एक वीदी से अंजान वेकते ने एलियन्स अब्ड़क्शन यानि एलियन्स अप्रण की पोस्ट डाली हैं जो उसने खुद experience किया है दोस्तो aliens abduction वो होता है जिसमें आपको अपने पर control नहीं होता है आप ब्योंस जैसी हलत में होते हैं तो इस अवस्ता में aliens आपको उठा ले जाते हैं जी हाँ aliens आपको ले जाते हैं ले जाने के कुछ भी वज़ा हो सकती है हो सकते हैं आप उन्हें पसंद आगे हो या पिर वो आपको एक्सपेरिमेंट करें तो उस व्यक्ति का यह कहना है कि उसे एक रात को aliens उठा ले गए थे और वहाँ पर कुछ ऐसी सर्चे उसे बताई गई तो आस्र जनिक थी जो विश्वास करने लाइक बिल्कुर नहीं थी उन्होंने कहा यानि aliens ने कहा कि ये जो परत्वी हैं सोर मंडल ये बिग बेंग से नहीं बनाए जो बिग बेंग थियोरी हैं वो गलत हैं इसको बनाने वाला कोई एक ऐसर जिसे हम व्यक्ति तो नहीं कह सकते पर वो ऐसी कोई चीज है जिसका नाम दवंग है वैसे हिंदू गुरंतों में देखा जाए तो इस सरस्टी की रचिता एक है जो इस्वर है खेर साइन्स इस बात को नहीं मानते हैं अभी मैं आपके सामने कुछ फोटेज ला रहा हूँ वैसे तो एलियंस पर बहुत से वीडियोज हमको इंटरनेट पर मिल जाएंगे पर ये कुछ वीडियोज हैं जो रियल सची माने जाते हैं आप खुद देखे बते ही कि क्या है इनकी सच़ई है दोस्तों 1940 में रोजवल नाम की एक जगह है जहां एक प्लैन क्रेस हुआ था और वहां एक एलियंस का इंटर्वी लिया गया था उसका वीडियो पी लिया गया था चलिए वीडियो देखते हैं आपने देखा यह एक एलियन है और 1940 में CJ एनिमेसर नाम की कोई चीज नहीं होती थी कंप्यूटर इतने एडवांस नहीं हुआ करते थे जो कोई ऐसी क्लिप बना सके तो इसकी बहुत ज़्यादा संभावना है कि यह एक असली एलियन हो सकता है तो आपको क्या लगते हैं क्या यह एक असली एलियन है या कोई जीव मुझे कमेंट करके ज़रू बताएं दूसरी वीडियो हैं ब्राजिल की जिसमें कुछ लोगों ने एक एलियन को पकड़ा और उसे बांग लिया तो चलिए यह वीडियो भी देखते हैं यह वीडियो भी कापी डराने वाली और सच्ची लगती हैं क्योंकि ज्यादा तर लोगों का मानना है कि यह एक सच्ची वीडियो हैं अब आखिरी वीडियो हैं जो एरिया 51 से जुड़ी हैं एरिया 51 क्या हैं इसकी हम एक अलग सी वीडियो बना लेंगे तो एक इंसान है जिसने अपना डूपलिकेट नाम विक्टर बताया हैं जिसने अपनी आवाज भी सौप्टेवे की मदद से जाड़ी कर रखी हैं उसका कह amplitude के आवाज प्रती हाज के विक्टर के मुटाबिक वो भी एरिया 51 में काम कच चुके हैं तो इस वीडियो में दिखा गया है कि कुछ सांठिस्ट एलियोन पर एक्स्प्रिमेंट कर रहे हैं तो चली यह आखिरी वीडियो भी देखते हैं जैसा कि आपने देखा एलियन्स पर कुछ प्रियूग किये जा रहे हैं ये देखके आपको क्या लगता है जरूर बता है तो चले अपने मुद्दे पे आते हैं क्या एलियन होते हैं हाँ होते हैं ऐसा मैं इसलिए कहा रहा हूँ कि बर्मान बहुत बड़ा है अपनी प्रत्वी जैसे बहुत से गरव भी हो सकते हैं तो संभावने बहुत बढ़ जाती है हमारा साइंस नहीं जानता हम इतने आगे नहीं बढ़े हैं कि उन तक पहुँच सके तो ये जरूरी नहीं कि उनका वजुद नहीं है अभी भी बहुत से देश अमेरिका ब्राजिल में एलियन की गटनाय आए दिन सामने आते हैं बहुत से सबूत सामने आते हैं पर सरकार इन सबूतों को कोई नो कोई बात बोलकर खारिज कर देती हैं ये वीडियो कैसे लगी आपको और आप क्या सोचते हैं? क्या मानते हैं? क्या एलियन्स होते हैं? कमेंट के हमें बताएं वीडियो पसदाए तो लाइक और सेर करें और हाँ दोस्तों ऐसे ग्यानवल दक और मज़ेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर गंटी पे क्लिक करें टेक केल बाई जे हिंद